हेलो फ्रेंड्स आज मैं इस वीडियो में आपको यह ट्रमपेट वाइन की कटिंग है इसको कटिंग से कैसे लगाते हैं उसके बारे में बताऊंगी यह मेरे पास ओरेंज ट्रमपेट वाइन की कटिंग है यह मैं कल कट करके लिए क्या आई थी मैंने इनको पाने में रख दिया था यह देखिए आप जैसे देख सकते हैं यह हर एक नोड एरिया से अपने आप इसमें रूट्स बनी हुई होते हैं यह देखिए इसको कटिंग से लगाना काफी इजी होता है ध्यान रखिए जब भी आप कोई ट्रमपेट वाइन की कटिंग लें तो कि हैल्दी कटिंग लें यह देखिए मैंने कितने मोटी वाली स्लेक्ट किया है रंडी क्योंकि पतली वाली को लगने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है इसमें रूट्स भी काफी हैल्दी है चलिए इसको कट कर लेते हैं कि मैं इसको नोड एरिया के पास से यहां से कट करूंगी यह मैंने लीव्स यहां से कट कर दी थी इसमें यहां रूट्स नहीं बनी हुई है तो मैं थोड़ा सा यहां से इसको करूंगी यह लीव्स रता दिंगें इसके भी लीव्स रता देती है यह मेरी दो कटिंग रेडी है यह मैंने पहले से मिट्टी रेडी की हुई है यह मैंने रूटिंग हर्मोन लिया है अब मैं इस कटिंग को रूटिंग हर्मोन में डिप कर लूँगी और तोड़ा रूटिंग हर्मोन में इस वाले पोर्शन प्रिप लगांगी यह मैं इस वाले प्रिप लूटिंग हर्मोन में इस वाले प्रिप लूटिंग सब्काइब देवायन अच्छा सब्सक्राइब देगा आधा रूटिंग सेम मैस कटिंग के साथ भी करूंगी मैं अभी दोनों कटिंग एक ही गंबले में लगा रहे हैं जैसी इन में ग्रोथ होना श्टार्ट हो जाएगी ति मैंन को अलग अलग पोट में लगा दूंग को अलग दो कटिंग को मैं अच्छे से प्रेस करूंगी आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे जो दूसरे रूट्स वाले नोड एरिया थे वह अभी मिट्टी में दबे नहीं तो मैं थोड़ी मिट्यों और डाल दूँ इसमें यह दोनों कटिंग लग गई हैं चली पानी डाल देते हैं जब भी कोई कटिंग लगाएं तो पानी जरूर डालें उसमें जब यह कटिंग लग जाएगी तो मैं इसका अपडेट भी आपको दिखाऊंगी दूसरे वीडियो में लगाप estás है पुमिटाव जरूर को अपाओ को मेरा बरी वके संदायर नाzeit झाल झाल